का प्रैक्टिस करवा रहा हूं जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। शुरू करेंगे अपने पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता का उत्पत्ति काल निर्धारित करें। ऐसे तो हम लोग बेसिक तौर पे जानते हैं क्या कि 2500 ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व तक क्या है, हड़प्पा सभ्यता का मान, सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। लेकिन यहाँ पर कहता है कि हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति काल निर्धारित करें, तो सबके बारे में हमें बताना पड़ेगा और ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। कहता है कि हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति संबंधी कालक्रम के बारे में, कालक्रम मतलब उसकी काल अवधि के बारे में, कालक्रम के बारे में अनेक क्या हैं तो अवधारणाएं हैं जो निम्नलिखित हैं। मार्टिनर व्हीलर के अनुसार इसका काल 2500 ईसा पूर्व से लेकर 1500 ईसा पूर्व तक माना जाता है। ध्यान रखिएगा। अब हम लोग क्या पढ़े हैं, सी फोर्टीन विधि द्वारा हम लोग पढ़े हैं, कार्बन फोर्टीन द्वारा हम लोग क्या पढ़े हैं, 2500 ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व तक पढ़े ना। और बात कर लें सेकंड में, तो आधुनिक अनुसंधानों के आधार पर इस सभ्यता के तीन चरण माने जाते हैं। आरंभिक चरण 3500 ईसा पूर्व, द्वितीय चरण 2600 से 1900 ईसा पूर्व और अंतिम चरण 1900 से 1200 ईसा पूर्व। ईस्वी और ईसा पूर्व के बारे में मैंने आपको समझाया था कि ईस्वी क्या होता है, ईसा पूर्व क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा। थर्ड कहता है हमारा कि कुछ विद्वानों इसका कालक्रम 3250 ईसा पूर्व से 2750 ईसा पूर्व मानते हैं। इस बात का भी खास ख्याल रखिएगा आप लोग, ये पॉइंट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और फोर नंबर कहता है हमारा कि रेडियो कार्बन पद्धति, जिसे हम लोग जानते हैं यानी कि सी फोर्टीन मेथड, तो सी फोर्टीन मेथड के आधार पर इसका काल 2500 से लेकर 1750 ईसा पूर्व के आसपास माना जाता है। तो ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है आपके लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन नंबर टू, और ऐसे भी आप लोग हड़प्पा सभ्यता से कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जरूर से जरूर याद करके ही जाइएगा एग्जामिनेशन देने। ऑब्जेक्टिव में भी इससे भर भर के क्वेश्चन आएंगे, सब्जेक्टिव में भी क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे। तो टू नंबर क्वेश्चन कहता है हमारा कि महाभारत साहित्यिक स्रोत पर टिप्पणी करें। मैंने आपको बताया था कि इतिहास को हम लोग जानने के लिए दो तरह के स्रोत होते हैं, एक होता है साहित्यिक स्रोत और एक होता है आपका क्या, बिल्कुल पुरातात्विक स्रोत। मैंने आपको बताया था। तो साहित्यिक स्रोत की टिप्पणी करना है। साहित्यिक स्रोत मतलब होता है एक तरह से आप कहिएगा कि धार्मिक, और आप कह सकते हैं इसमें धर्मनिरपेक्ष भी रिलेटेड होता है। तो महाभारत के साहित्यिक स्रोत पर टिप्पणी करना है। कथा महाभारत इतिहास लेखन में महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत माना जाता है। इससे बहुत सारे हमें इतिहास के बारे में पता चलता है ना। इस, इसमें 18 अध्याय एवं एक सौ अस्सी क्या है प्रक्रम है। इसमें इतिहास लेखन से संबंधित अनेक तथ्य प्राप्त होते हैं। इस ग्रंथ की मूल कथा वस्तु कुरु कबीला के कौरवों एवं पांडवों के बीच हुआ भीषण युद्ध भी है। अनेक राजवंशों का इतिहास भी महाभारत में मिलता है। कौरव वंश, पांडव वंश, कृष्ण, बलराम, द्रौपदी, युधिष्ठिर इत्यादि वंश के एवं पात्रों के बारे में विस्तृत विवरण इस रूप में हमें क्या मिलता है, साहित्यिक रूप में मिलता है। मतलब लिखा हुआ साहित्यिक रूप में हमें मिलता है, इतिहास के बारे में हमें जानकारी मिलती है। ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। अब देखिए गांधार कला से आप क्या समझते हैं। अब आप बताइए गांधार कला क्या था। मैंने आपको महाजनपद के बारे में बताया था, ठीक है।
तो उसी पे ये इंटरडिपेंडेंट है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या कहता है, कहता है कि गांधार कला ऐसी कला है जिसके अंतर्गत पहली बार युद्ध और बे, बे, बोधिसत्व की मानवाकार मूर्तियां बनाई गई। बोधिसत्व की मानवाकार मूर्तियां बनाई गई। इन्हें सफ़ेद और काले रंग के पत्थर से विभिन्न मुद्राओं में बनाया गया। इनके बाल के अलंकरण पर विशेष ध्यान दिया गया था। किसके? तो गंधार कला में। ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जामिनेशन में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन फोर कहता है, मैंने साथियों आपको set one, set two, set three की वीडियो ऑलरेडी दे रखी है, तो अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ जाकर जाइए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको हिस्ट्री सब्जेक्टिव क्वेश्चन के नाम से प्लेलिस्ट मिलेगा, वहां से आप इन सभी वीडियोस को देख सकते हो। फोर कहता है मनसबदारी व्यवस्था की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें। तो ध्यान दीजिएगा, मनसबदारी व्यवस्था की शुरुआत अकबर काल में हुई, जो दशमलव प्रणाली पर आधारित था। दशमलव प्रणाली क्या होता है ये भी आप जानिएगा। कहता है कि मनसबदार को दो पद जात एवं सवार प्रदान किए जाते थे। मनसबदार जो होता था, मनसबदार जात और सवार पर आधारित है और मनसबदारी व्यवस्था मुगल सेना का प्रमुख आधार थी। उसने मुगल साम्राज्य के विस्तार एवं सुव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अकबर की मृत्यु के उपरांत उसके उत्तराधिकारियों ने इस व्यवस्था में थोड़ा बहुत परिवर्तन किया और इसे जारी रखा। यानी कि याद रखिएगा, मनसबदारी व्यवस्था क्या थी? तो मनसबदारी व्यवस्था एक तरह से दशमलव प्रणाली पर आधारित व्यवस्था थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, जिसने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अकबर के मृत्यु के बाद भी ये मनसबदारी व्यवस्था लागू रह गया था। फाइव नंबर कहता है पीर और मुरीद में अंतर बताइए। पीर, अब सूफी संतों के बारे में आपको तो मैंने बताया भी था। तो देखिए कहता है सूफी संतों को भारत में पीर तथा विदेशों में शेख नाम से संबोधित किया जाता था। सभी संतों ने गुरु की महत्ता को सर्वोच्च स्थान दिया था। मुगल काल में पीर को श्रद्धा की दृष्टि से देखा जाता था। पीर के जो शिष्य होते थे वे मुरीद कहलाते थे। बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, पीर कौन थे साथियों? तो पीर जो थे वो मुगल का जो मतलब थे वो मुगल काल में मतलब अपना दृष्टि से सदा पीर, मतलब पीर कहने का मतलब हो गया कि जो संत होते थे ना, सूफी के संत, उन्हीं को पीर कहा जाता था दोस्तों। और शेख का मतलब जानते हो ना, तो उन्हीं को तो उन्हीं का दूसरा नाम शेख भी कहा जाता था उन्हीं लोगों को, ध्यान दीजिएगा। और उनके जो शिष्य होते थे, चेले चपाटी होते थे, उनको कहा जाता था क्या? मुरीद कहते थे। मुरीद गुरु के प्रति असीम श्रद्धा भाव रखते थे, वे पीर की शिक्षाओं को जन जन तक पहुंचाते थे। ध्यान में रखिएगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, पीर और मुरीद में अंतर बताइए। बिल्कुल आज भी मैच करेगा सारे क्वेश्चन, नौ बजे क्लास कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। विजयनगर की जल आवश्यकताओं को किस प्रकार पूरा किया जाता था? अब विजयनगर मैंने आपको बताया था, तो विजयनगर के बारे में यहाँ पर करा है कि उनकी जल आवश्यकताओं के किस प्रकार पूरा किया जाता है। तो विजयनगर के राजा जनता का विशेष ध्यान रखते थे। विजयनगर में बड़े बड़े जलाशयों का निर्माण कराया गया था। नदियों और झीलों में बांध बनवाए गए थे। नदियों झीलों से नहरें निकली गई थी, निकाली गई थी, जिससे सिंचाई होती थी। जनता के लिए पेयजल की सुंदर व्यवस्था थी विजयनगर में। तो जल की आवश्यकता पर सुंदर सा टिप्पणी आपको लिखना होगा, तो आप ये लिखिएगा, टू मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। ये काफ़ी ज़्यादा।